हेलो एवरीवन, जय माता दी। कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी गर्भ अवस्था भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, जब एक महिला प्रेगनेंसी कंसीव करती है तो उसको जो है बहुत सारे ऐसे हार्मोन्स जो है बदलाव में आते हैं, जिससे देखकर हमारे घर के बड़े बुज़ुर्ग और हमारे घर की नानी दादी बताया करती हैं कि बेबी बॉय के सिम्टम्स होते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगी वो छः लक्षण जो गर्भवती महिलाओं में देखे गए जिनके बेटा हुआ था। तो फ्रेंड, मैं आपको बताती हूँ कि मेरे अंदर भी वो सेम लक्षण जो है मिले थे और मुझको भी बेबी बॉय हुआ था। तो फ्रेंड देखिए, अगर आप पहली बार गर्भवती होती हैं तो आपके मन में बहुत सारे ऐसे ख्याल चलते हैं कि हमारे गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो बेबी बॉय है या बेबी गर्ल है। इस चैनल से कोई भी लिंग का भेदभाव मैं नहीं करती हूँ, बट जब हम पहली बार प्रेगनेंसी कंसीव करते हैं ना तो बहुत ज़्यादा सोचने की क्षमता हमारी बहुत ज़्यादा होती है कि हमारे घर में पल रहा बच्चा जो है वो क्या है। और ये बात हर एक माँ और पिता को पता होनी चाहिए कि हमारे गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो लड़का है या फिर लड़की है। और फ्रेंड, जिनके पहले पहली बेटी होती है तो वो सेकंड टाइम में ये सोचती है कि मुझको जो है बेबी बॉय हो जाए, और जिनके पहले बेबी बॉय होता है वो ये सोचती हैं कि अब सेकंड बार जो है मुझे बेबी गर्ल हो जाए और मुझे जो है मेरी फैमिली जो है एक छोटी सी कंप्लीट हो जाए। क्योंकि आपने सुना ही है ना, एक लड़का और एक लड़की बहुत ही ज़रूरी होती है। बहन भाई का प्यार जो होता है वो बहुत ही होता है। तो इसलिए जो है मैं अपने सिम्टम्स आपके साथ शेयर करती हूँ जो मेरे बेबी बॉय के टाइम पे थे। तो पहला सिम्टम्स ये है फ्रेंड्स कि अगर आपको एक से लेके तीन महीने के बीच में कोई भी वोमिटिंग नहीं हुई है, मतलब कि आपको सिर्फ उक्काई आ रही है और आपको जो है प्रॉपर तरीके से ना वोमिटिंग नहीं हो रही है, तो ये बहुत ही सटीक लक्षण माना जाता है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है ये बेबी बॉय है। तो फ्रेंड्स, ये लक्षण जो है ना मेरे अंदर भी बहुत ही सटीक बैठा था, क्योंकि मुझको भी एक से लेके तीन महीने के बीच में उल्टी नहीं होती थी, बस उक्का ही आती थी। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आप कई हद तक जो है अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो बेबी बॉय है। सेकेंड सिम्टम्स फ्रेंड्स ये है कि आपको जो है बहुत ज़्यादा, अगर आपका पेट जो है ना ओवल टाइप में अगर आपको दिख रहा है, अगर आपका पेट मतलब कि नीचे को झुका हुआ है और ओवल टाइप में है, तो बड़े बुज़ुर्गों का मानना होता है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो बेबी बॉय है। और ये लक्षण भी फ्रेंड्स मेरे साथ भी सटीक बैठा था, क्योंकि मुझको देखकर भी काफ़ी लोग ऐसे बोलते थे मेरे पेट को देखकर कि इसका पेट जो है लड़के के टाइप में है, मतलब कि ओवल टाइप में था, तो वो बेबी बॉय से इंडिकेट करते हैं। अगर वहीं पे आपका पेट अगर फुटबॉल की तरह है, चारों तरफ से फैला हुआ है, तो माना जाता है कि आपके गर्भ में पल रही शिशु जो है वो बेबी गर्ल है। तो फ्रेंड देखिए, जो मैं लक्षण बता रही हूँ ना अपने, वो किसी के ऊपर तो सटीक बैठेंगे और किसी के ऊपर नहीं बैठेंगे, क्योंकि आपको पता ही है हर महिला जो है वो अलग होती है, हर महिला के अंदर जो है ना हार्मोन्स अलग बनते हैं। बट आपको कई हद तक जो है अंदाज़ा हो जाएगा कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो लड़का है या फिर लड़की है। इसके बाद है फ्रेंड्स, एक से लेके तीन महीने के बीच में आपको बहुत ज़्यादा थकावट महसूस होना। अगर आपको एक से लेके तीन महीने के बीच में बहुत ज़्यादा थकावट हो रही है और नींद आ रही है तो गर्भ में पल रहा शिशु जो होता है वो बेबी बॉय होता है। फ्रेंड्स, ये सिम्टम्स मेरे साथ भी मैच हुआ था, क्योंकि तीन महीने के बीच में इतनी नींद आती है क्योंकि हमारे उस टाइम पे बच्चे का विकास बहुत ही तेज़ी से हो रहा होता है, तो हमारी बॉडी जो है बहुत ज़्यादा लूज़ हो जाती है, तो इसलिए जो है हमको बहुत ज़्यादा थकान होती है, थकान महसूस होती है, क्योंकि जो भी हमारे शरीर का ब्लड ब्लड बन रहा होता है वो बच्चे जो है प्लेसेंटा के थ्रू बच्चे के अंदर जा रहा होता है, ताकि बच्चे का जो है शारीरिक और मानसिक विकास और बच्चे का सारा विकास जो है प्रॉपर तरीके से हो सके और बच्चा जो है एक अच्छी तरह से जन्म ले सके। तो इसी इसी चीज़ से जो है ना हमें थकावट होती है और बहुत ज़्यादा हमें नींद आती है। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो बेबी बॉय हो सकता है। इसके बाद है फ्रेंड्स की खाने की क्रेविंग। अगर आपको पहले महीने से लेके मतलब कि फर्स्ट तिमाही से लेके और सेकंड तिमाही में भी अगर आपको चटपटा खाने का मन कर रहा है, जैसे कि आपने बहुत बार सुना ही होगा कि अगर आपको चटपटा खाने का मन कर रहा है तो कहीं ना कहीं ये बेबी बॉय से सब लोग इंडिकेट करते हैं कि अगर आपको चटपटा खाने का मन कर रहा है तो आपके घर में पल रहा शिशु जो है वो एक लड़का है। वहीं पे अगर आपको मीठा खाने का मन हो रहा है पहले ही महीने से, तो बहुत सारी हमारे घर की ओल्ड वाइफ्स जो है वो अंदाज़ा लगा लेती है कि गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेटी है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये लक्षण मेरे अंदर बिल्कुल भी सटीक नहीं बैठता, क्योंकि मुझको लास्ट तिमाही में जो है ना सातवें आठवें नौवें महीने में मीठे की क्रेविंग होने लग गई थी और मैं विदाउट भी प्रेगनेंसी जो है ना मीठा खाना पसंद नहीं करती हूँ। बट जब मुझे प्रेगनेंसी कंसीव हुई थी तो मैं भी जो है ना सातवें आठवें नौवें महीने में जो है ना मीठा खाने का मुझे शौक़ लगता था। तो अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आपको जो है बहुत सटीक अंदाज़ा लगा लेना है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो बेबी बॉय है। तो फ्रेंड देखिए, अगर आपको मेरे से ऐसी वीडियो और देखनी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना, ताकि आपको जब भी मैं वीडियो डालूँ तो आपके मोबाइल पे उसका नोटिफिकेशन आए और आप मेरी वीडियो को देख पाओ। ऐसे ही रोज़ मैं आपके लिए वीडियो बनाती रहूँगी और लाती रहूँगी और अपने बेबी बॉय के सिम्टम्स भी आपको शेयर करती रहूँगी। तो आपको जो है उसके लिए एक काम ज़रूर करना है। अगर आप एक गर्भवती महिला हैं तो आपको इस चैनल से बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिल सकता है, जो आपके मन में बहुत ज़्यादा उत्सुकता रहती है कि हमारे घर में पल रहा शिशु जो है वो लड़का है या फिर लड़की है।
कहीं आपने ये देखा होगा हंड्रेड परसेंट तो कोई भी नहीं पता पाता है, बट आपके मन में ये भी चलता होगा कि थोड़ा सा कोई हमें एक आ, मतलब कि थोड़ा सा हमें कोई हिंट ही दे दे कि हमारे गर्भ में जो है एक बेबी बॉय है या बेबी गर्ल है। तो वही सिम्टम्स जो है मैं आपके साथ रोज़ यहाँ पे शेयर करूँगी, तो उसके लिए जो है फटाफट से इस चैनल को आप सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। इसके बाद है फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट सिम्टम्स है ना वो ये है फ्रेंड्स कि अगर आपके फेस के ऊपर बहुत ज़्यादा झाइयाँ आ गई है, बहुत ज़्यादा चेहरा जो है आपका मुरझा गया है, चेहरे पे पिंपल्स आ गए हैं, चेहरे पे जो है डार्कनेस आ रही है और ब्लैकेट्स हो गए हैं, तो माना जाता है कि आपके घर में पल रहा शिशु जो है वो एक बेबी बॉय है। आप एक बच्चे को, एक बेटे को जन्म देने वाली हैं नौ महीने बाद। इसके बाद अगर आपका फेस बहुत ज़्यादा गोरा हो रहा है, बहुत ज़्यादा ब्राइट हो रहा है, कोई भी आपके फेस के ऊपर कोई भी पिगमेंटेशन नहीं है, काला नहीं पड़ रहा है, झाइयाँ भी नहीं पड़ी है, तो वहीं पे माना जाता है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो बेबी गर्ल है। फ्रेंड्स, बट मेरे साथ ये सिम्टम्स बिल्कुल भी मैच नहीं हुआ था, क्योंकि जब मुझे बेबी बॉय हुआ था तब मेरी स्किन भी गोरी हो गई थी, कोई भी मुझे पिगमेंटेशन नहीं था, कोई भी मुझे दिक्कत नहीं हुई थी स्किन से प्रॉब्लम, और ना ही मेरे बॉडी पे जो है दाने वगैरह हुए थे फेस के ऊपर, ना ही मुझे झाइयाँ पड़ी थी। तो ये सिम्टम्स मेरे साथ नहीं मैच होता है फ्रेंड्स। तो मैं आपको बता देती हूँ, अपनी प्रेगनेंसी का ही बताऊँगी इसके अंदर जो जो मेरे अंदर लक्षण थे। तो आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही होगी। अगर अच्छी लग रही है तो please please like share comment ज़रूर करना। मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। जब तक अपना और अपने बच्चे का ध्यान रखना, सुरक्षित रहना, सेफ रहना, इंजॉय करना अपनी प्रेगनेंसी को। और फ्रेंड्स प्लीज़ जो ये मैंने न्यू चैनल जो खोला है ना, तो उसके लिए आपको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है।